नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, चेन्नई सुपर किंग्स ने IPL 2024 की शुरुआत अच्छी की थी, लेकिन ग्रुप स्टेज के मुकाबले खत्म होते होते टीम संकट में नजर आ रही है। अब डिफेंडिंग चैंपियन चेन्नई पर प्लेऑफ से बाहर होने का खतरा मंडरा रहा है। वहीं दूसरी ओर टूर्नामेंट में एक वक्त बहुत ही बुरी स्थिति का सामना कर रही Royal Challengers Bangalore की टीम अब अचानक से प्लेऑफ की रेस में आ गई है। दोनों ही टीमें ग्रुप स्टेज का अपना आखिरी मैच 18 मई को बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेलेंगी। तो इसी बीच मैं आपको दोनों टीमों के प्लेऑफ में पहुंचने का समीकरण बताता हूं। जहां चेन्नई सुपर किंग्स को अपने आखिरी मैच में एक जीत की दरकार है, वहीं बेंगलुरु की टीम 13 मैचों में 12 अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल पर छठे नंबर पर है। चेन्नई सुपर किंग्स का नेट रन रेट 0.528 है, तो वहीं RCB का 0.387। अगर RCB की टीम 200 रन बनाकर 18 रन से मैच जीत जाती है या फिर 200 रन का टारगेट देकर 11 गेंद रहते चेज कर देती है, तो वह प्लेऑफ की रेस में पहुंच जाएगी। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो चेन्नई की टीम प्लेऑफ में पहुंच जाएगी। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ ऐसी और वीडियोस के लिए।